हेलो दोस्तों, मैं हूं अनुराग और आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल नॉलेज अड्डा पर, जहां पर छिड़ने वाला है नॉलेज का राग। जी हां, यहां पे आपको जितने भी मैथमेटिक्स और साइंस से रिलेटेड कंफ्यूजिंग क्वेश्चन होते हैं उन सभी का सॉल्यूशन एक ही जगह पे मिलेगा। रेगुलर वीडियोज आप लोगों के लिए बनने वाले हैं और आप देखिएगा कि रेगुलर वीडियो अपलोड होंगे, ठीक है। तो इस कड़ी में सबसे पहला क्वेश्चन जो लेके आऊँगा, हालांकि क्वेश्चन आप लोगों को सिंपल लगेगा लेकिन इस क्वेश्चन को आप जरा इस नज़रिए से आपने सोचा ही नहीं होगा। किस तरह से? क्या आप कभी ने सोचा है कि Even Number कौन कौन सी कंडीशन सेटिस्फाई करता है? जी हाँ, Even Number फाइव कंडीशन है जो Even Number सेटिस्फाई करता है, ठीक है। और अगर ये फाइव कंडीशन आपके क्लियर हैं तो इसके बाद में बहुत क्वेश्चन ऐसे बनने वाले जो कंफ्यूजिंग क्वेश्चन होते हैं बच्चों के लिए, इवन और ओड से रिलेटेड, सब क्लियर हो जाएंगे। तो कंडीशन कौन कौन सी है जरा देख लीजिए एक बार। फर्स्ट कंडीशन क्या है? Even number are completely divisible by two, that means quotient must be integer and remainder is zero. यानी कि Even Number जो होता है, आप जानते हो Even Number क्या होता है। जैसे मान लीजिए ट्वेल्व है, ट्वेल्व को आपने टू से डिवाइड किया, टू सिक्स जा twelve, remainder zero, quotient is integer part. याद रखना क्यूसेंट क्या होता है यहाँ पे, क्यूसेंट इंटीजर पार्ट होता है। ये चीज़ क्लियर होनी चाहिए आपके यहाँ पे, क्यूसेंट मस्ट बी इंटीजर। कुछ लोग इसको नेचुरल नंबर समझते हैं, कुछ लोग इसको होल नंबर समझते हैं, but that must be integer, ठीक है। And remainder must be zero, that is the meaning of completely divisible. Second condition क्या सेटिस्फाई करता है कि even numbers are integral multiple of two. Again यहाँ पे वर्ड आ रहा है कि even numbers are integral multiples, means two के मल्टीपल्स होंगे। टू के मल्टीपल मींस टू की टेबल, टू की टेबल आप बोलो आपको Even Number मिल जाएगा, ठीक है। टू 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 वन जा टू, टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, टू फोर जा eight, all these numbers are even number. Third condition क्या होता है जिसको हम जानते हैं और आप इसी का यूज करते हो मोस्टली, क्या कि unit place of even number may be zero two four six eight, ठीक है। ये आप जानते हो यूनिट प्लेस क्या हो सकता है, zero two four six eight. इसका एग्जाम्पल भी देखते हैं अभी हम। जैसे मान लीजिए आपने लिखा two, two is a even number, four six eight ten twelve fourteen sixteen, condition satisfy करते हैं। क्या टू से कंप्लीटली डिविजिबल है? हाँ, टू वन जा टू, वन टाइम होगा, टू टू जा four, two time, two three जा सिक्स, थ्री टाइम, टू फोर जा एट, टू फाइव जा टेन, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू सेवन जा फोर्टीन, टू एट जा सिक्सटीन, ठीक है। उसके बाद हमने क्या बोला था, इंटीग्रल मल्टीपल, जी बिल्कुल टू के मल्टीपल्स हैं ये। उसके बाद हमने थर्ड कंडीशन क्या ली है, unit place two, unit place four, unit place six, unit place eight, unit place zero, unit place two, four, six.
So these all are even numbers. Next condition क्या है? Sum of two even number is even. That means आप किन्हीं भी टू Even Number को पकड़ लीजिए, उनका सम करो, four plus two six, six is itself a even number. Six भी क्या है? Even Number, मतलब सम संख्या है, ठीक है, Even Number है। अब किन्हीं भी ले लो, फोर प्लस सिक्स करके देख लो, फोर प्लस सिक्स किया ten, ten is a even number. इन दोनों Even Number को ऐड करो, answer will be twenty six, that is also even number. Clear है वाली बात? तो sum of two even number is even. Next condition क्या है? Even number surrounded by odd numbers in both sides. आपने लिखा, काउंटिंग लिख के देखो एक बार, one two three four five six seven eight. ये जो Even Number है इसके आजू बाजू में देखो आप क्या मिल रहा है आपको? Odd numbers. ये Even Number आपने देखा फोर, इसके आसपास देखो odd number, so it is surrounded by odd numbers, ठीक है। विषम संख्याओं से घिरा हुआ होता है ये, सम संख्या है Even Number, विषम संख्या है Odd Number. तो किससे घिरा होता है? विषम संख्याओं से। आपने इसको देखा, इसके आसपास में भी क्या मिला आपको? Odd Number मिला, ठीक है। तो ये फाइव कंडीशन है जो Even Number सेटिस्फाई करता है। आपने इस वे में नहीं सोचा होगा, ठीक है। कैसा लगा वीडियो कमेंट में जरूर बताना, लेकिन अभी वीडियो अभी खत्म नहीं हुआ है। क्या एक जनरल है और ये वीडियो यूजफुल होंगे, हमारी जो सीरीज आने वाली है मैथ्स और साइंस से रिलेटेड वीडियोज की, ये सीरीज यूजफुल होगी जो भी स्कूल का स्टूडेंट है, किसी भी क्लास का हो, सबके लिए यूजफुल होगी। और कोई कॉलेज गोइंग स्टूडेंट है या कोई कॉम्पिटिशन एग्जाम प्रिपरेशन कर रहा है, हर किसी के लिए यहाँ पे क्वेश्चन मिलेंगे। और यही वही कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है जो वाइवा में पूछे जाते हैं, जो इंटरव्यू में पूछे जाते हैं, और अगर आपको पता होगा तो आप बिल्कुल आसानी से जवाब दे पाओगे। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो और उसके बाद में कंटिन्यू देखो इस चीज़ को। हाँ जी, एक आता है एक जनरल टर्म लिखना Even Number, competition exam वाले सुन रहे होंगे इसको ध्यान से, या नाइन टेंथ वाले भी सुन रहे होंगे कि Even Number को किस फॉर्म में रिप्रेजेंट किया जाता है। तो आप लोगों ने एक चीज़ देखी होगी, Even Number यानी सम संख्याओं की बात करें तो सम संख्याओं का आप लिखते हो जैसे टू, तो हमने कहा क्या होता है इंटीग्रल मल्टीपल, तो आपने टू वन जा टू लिख सकते हो, ये होता है। Even Number को ऐसे भी लिख सकते हैं, टू थ्री जा सिक्स Even Number है, टू फोर जा एट Even Number है। इसका मतलब टू सम में आ रहा है, टू सम में आ रहा है यहाँ पे। और इसके बाद में आप मल्टीप्लाई में वन कर सकते हो, टू करो, थ्री करो, फोर करो, फाइव करो, सिक्स करो, सेवन करो, एट करो, नाइन करो, टेन करो, कुछ भी मल्टीप्लाई कर दो, आपका क्या मिल जाएगा? Even Number मिलेगा। तो जो आप जानते हो उस चीज़ को क्या, ये फिक्स जो वैल्यू होती है इसको बोलते हैं कांस्टेंट, और जो चेंज होती है उसको क्या बोलते हैं? वेरिएबल। तो क्या मैं इसको ऐसे मान सकता हूँ कि टू मल्टीप्लाई एक्स, और एक्स की वैल्यू कोई भी इंटीजर वैल्यू रखते हो उठा के, ठीक है। टू एक्स क्या निकल के आ गया आपका, इंटीजर वैल्यू निकल के आ जाएगी। इसका मतलब Even Number को आप टू एक्स की फॉर्म में लिख सकते हो। और Even Number को किस फॉर्म में लिखा जा सकता है वो भी देख लो एक बार। आपको पता है कि आपने Even Number लिया एक टू, फिर आया फोर, फिर आया सिक्स, फिर आया एट। Even Number के बीच में डिफरेंस कितना होता है वो भी काम की बात है। तो किन्हीं भी दो Even Number के बीच में टू का ही डिफरेंस होता है।
Consecutive even numbers, consecutive even numbers के बीच में कितना डिफरेंस होता है, टू टू का डिफरेंस होता है। इसका मतलब कोई भी Even Number आपको पता हो और उसका नेक्स्ट नंबर पता लगना है आपको, प्लस टू कर दो। कोई Even Number पता उससे पहले वाला नंबर पता करना है Even Number, माइनस टू कर दो। That means तो हम जनरल टर्म क्या हो गया अपना टू एक्स, ठीक है। और उसके बाद में आपको पता है कि उसमें प्लस टू कर दूंगा तो मुझे वापस क्या मिलेगा, इवन सम संख्या ही मिलेगी टू ऐड करने पर, फिर सम संख्या, फिर सम संख्या मिलती जाएगी। तो आप लिख सकते हो Even Number को two x, two x plus two, two x plus four, तो ये भी सारी क्या फॉर्म होती है आपकी, Even Number सम संख्याओं की फॉर्म होती है, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में आपको एक बहुत यूजफुल चीज़ लेके आने वाला हूँ जो आप सोचा होगा लेकिन उसका आंसर अलग अलग जगह ढूंढने पर कंफ्यूज करता है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Till then take care. Channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ में एंड लाइक the video.